नमस्कार दोस्तों, apnatrader में आपका स्वागत है। और आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि CNC order और MIS order में क्या फ़र्क होता है। जैसे आपको कोई भी ऑर्डर प्लेस करना होता है, जैसे बाय ऑर्डर में अगर आप जाएं तो यहाँ पे आपको दो ऑर्डर टाइप मिलते हैं, CNC और MIS। तो CNC क्या होता है और MIS क्या होता है, आ, आज इसके बारे में हम बात करेंगे। इनमें क्या डिफरेंस है और ये कौन सा कब चूज़ करना चाहिए। सबसे पहले बात करते हैं इनके फुल फॉर्म की। तो CNC का फुल फॉर्म होता है cash and carry, यानी आप जो भी स्टॉक आप बाय कर रहे हैं, चाहे आप वो मार्केट प्राइस पे बाय करें चाहे लिमिट प्राइस पे बाय करें, आप उसका पूरा कैश पेमेंट कर रहे हैं। यानी अगर आप मान लीजिए जैसे आप ये आईसीआईसीआई का एक शेयर बाय करना चाहते हैं तो अभी जो रेट है तीन सौ पैंसठ, तीन सौ छियासठ के बीच में जो रेट चल रहा है, उस रेट का जो यहाँ पे आपको रेट दिखाई दे रहा है उतना अमाउंट आपके अकाउंट में होना चाहिए, पूरा का पूरा उतना अमाउंट है तो आप CNC में उसे बाय कर सकते हैं और बाय करने के बाद आप उसे कैरी कर सकते हैं। कैरी करने का मतलब है कि आप उसे पोजीशन को बाय करके आप चाहें तो कल सेल करें, चाहें तो परसों सेल करें, चाहे तो एक महीना बाद सेल करें, एक साल बाद सेल करें, दस साल बाद सेल करें या ना करें, आप रखे रखें, वो आपके हाथ में है क्योंकि आपने उसका पूरा पेमेंट किया है, cash and carry. So you pay full cash and you carry your positions with you. आप अपने साथ वो पोजीशन घर लेके जाते हैं, तो वो होता है cash and carry. दूसरा होता है MIS। MIS जो है वो डे trading के लिए यूज होता है, उसमें एम जो है वो मार्जिन के लिए स्टैंड करता है, आई जो है वो intraday. तो आपको intraday ट्रेड करने के लिए मार्जिन मिलता है। अब वो कितना मार्जिन मिलता है वो देखने के लिए अगर आप गूगल में जाके यहाँ पे लिखेंगे zerodha मार्जिन, अगर आप लिखेंगे तो पहली जो वेबसाइट आएगी आप उस पे जाइए और यहाँ पे सबसे नीचे ये आपको इक्विटी का लिंक दिखाई देगा। आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके सारे शेयर्स के मार्जिन लिखे रहते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल आप ये एसीसी का अगर यहाँ देखें तो एसीसी का मार्जिन MIS के लिए 8.88 है। तो ये सबके यहाँ पे मार्जिन लिखे हुए हैं कि MIS के लिए आपको कितना मार्जिन देना पड़ता है, यानी आपको कितना लेवरेज मिलता है। जैसे मान लीजिए एसीसी का एक शेयर है तो आपको 11 टाइम्स आपको मार्जिन मिलता है। तो अगर आपके पास एक हज़ार रुपये आपके अकाउंट में है तो आप ग्यारह हज़ार रुपये तक का ट्रेड ले सकते हैं। तो I hope आप समझोगे कि एम यानी मार्जिन, यानी आपको मार्जिन मिलता है किसी शेयर में चार गुना, किसी शेयर में पाँच गुना, किसी में दस गुना, किसी में ग्यारह गुना, किसी किसी में चौदह गुना तक। तो वो हर ब्रोकरेज फर्म पे डिपेंड करता है वो कितना मार्जिन आपको देते हैं। लेकिन ये intraday के लिए होता है, यानी आपको आज ही शेयर बाय करना है, आज ही शेयर सेल कर देना है। ये पहला डिफरेंस है। देखिए CNC में आपको मार्जिन नहीं मिलता है, MIS में आपको मार्जिन मिलता है। CNC में आप कोई शेयर बाय करें तो आप अपने पास जितना समय चाहें रख सकते हैं। MIS में आप बाय करें तो आपको आज का आज ही शाम के तीन बज के बीस मिनट से पहले सेल करना होगा। तीन बज के तीस मिनट पे अपना मार्केट खत्म होता है, लेकिन उससे दस मिनट पहले जो है वो ब्रोकरेज फर्म ऑटो क्लोज करते हैं जो भी MIS order होते हैं। तो तीन बीस तक अगर आपने सेल नहीं किया आपका शेयर, तो आपका शेयर ऑटोमेटिकली सेल हो जाएगा और आपको बीस से पचास रुपए का एक्स्ट्रा चार्जेस लग सकता है। तो ये मेन डिफरेंस है। दूसरी एक और जो इन दोनों के बीच में जो इंपॉर्टेंट बात है वो है कि अगर आप CNC में ट्रेड कर रहे हैं तो आपको शेयर हमेशा बाय करना पड़ता है पहले और फिर उसके बाद ही आप उसे सेल कर सकते हैं। यानी शेयर अगर आपके पास है नहीं तो आप सेल नहीं कर सकते हैं, तो हमेशा पहले आपको बाय करना पड़ेगा तभी आप उसे सेल कर सकते हैं। वहीं अगर आप MIS में जाएं तो आप पहले बाय करें बाद में सेल करें, या आप चाहें तो पहले आपके पास शेयर नहीं है तो भी आप उसे सेल कर सकते हैं और उसके बाद में आप उसे बाय करें। ये एक फैसिलिटी होती है जो MIS में है, क्योंकि ये डे trading होती है तो दिन के आखिर में वो पोजीशन क्लोज हो ही जाती है। तो आपने सेल किया है तो वो आज दिन के एंड में बाय करना ही पड़ेगा आपको। तो ये एक दूसरी चीज़ है कि अगर आप किसी स्टॉक को शॉर्ट करना चाहते हैं, शॉर्ट करने का मतलब होता है कि पहले सेल करें और बाद में बाय करें, उसको शॉर्ट करना बोलते हैं, जो बाय का अपोजिट है। तो अगर आप किसी शेयर को शॉर्ट करना चाहते हैं तो वो आप CNC में नहीं कर सकते, वो आपको MIS में ही करना पड़ेगा डे trading के लिए। दूसरा ऑप्शन होता है कि आप फ्यूचर्स एंड ऑप्शन में जाएं शॉर्ट करने के लिए, लेकिन यहाँ मैं सिंपल CNC और MIS की बात कर रहा हूँ। तो ये एक जो है वो दूसरा एक डिफरेंस है। जैसे मैं अभी आपको एग्जाम्पल से बताता हूँ। जैसे मान लीजिए ICICI का एक आ, मैं MIS order यहाँ प्लेस कर रहा हूँ मार्केट प्राइस पे, और ऑर्डर प्लेस करने के लिए मैं इसको यहाँ से यहाँ पुल करूँगा तो मेरा ऑर्डर प्लेस हो जाता है। तो ये एक ICICI का एक ऑर्डर चला गया। आप यहाँ नीचे ऑर्डर पे अगर आप देखेंगे तो ये ग्रीन लाइन आ रही है, आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पेंडिंग में नहीं है, एग्जीक्यूट में आपका ऑर्डर यहाँ देखिए ये आ चुका है। ICICI bank का एक NSE में बाय किया है। ये देखिए यहाँ ये MIS दिख रहा है। MIS का मतलब है मार्जिन intraday square-off, ठीक है। तो आपको इस पे मार्जिन मिल सकता है, आप लें ना लें वो आपकी इच्छा है। intraday में है, यानी तीन बीस से पहले आपको क्लोज करना है। अगर आप क्लोज नहीं करेंगे तो ऑटोमेटिक क्लोज हो जाएगा। आप चाहें तो इसे मेरे पोर्टफोलियो में भी देख सकते हैं। ये पोर्टफोलियो में यहाँ पे आपको सबसे नीचे ये दिखाई दे रहा है, एक क्वांटिटी है ICICI bank का है, इस प्राइस पे बाय किया हुआ है, लास्ट ट्रेडेड प्राइस यानी अभी मार्केट में क्या प्राइस चल रहा है वो यहाँ पे दिख रहा है, मुझे कितना प्रॉफिट और लॉस है वो यहाँ पे दिख रहा है, और ये दिखा रहा है कि MIS order, कोई भी ऑर्डर जो है वो MIS भी हो सकता है। और दूसरा जैसे आपको ये ऑर्डर मैं दिखाता हूँ, देखिए ये एक होल्डिंग में मैंने जो है कल ऑर्डर लिया था, तो ये जो है इस ऑर्डर को आप देखें जो होल्डिंग में आपके यहाँ पे दिख रहा है, ये मैंने कल लिया था और आज मैं आपको दिखा रहा हूँ, तो इसका मतलब है कि ये MIS order नहीं है, ये CNC order है। तो यहाँ पे आपको दिखा रहा है कि T1 में एक क्वांटिटी है। T1 यानी अभी आपको दो दिन नहीं हुए हैं। जब आप कोई भी CNC में ऑर्डर बाय करते हैं तो वो शेयर आपके डीमेट अकाउंट में आने में दो दिन होते हैं, दो दिन के बाद आता है। तो जब दो दिन नहीं हुए होते, जैसे अभी दिखा रहा है कि अभी T1 यानी अभी एक ही दिन हुआ है और उसमें एक शेयर है, इस प्राइस पे लिया था और इतना अमाउंट इन्वेस्ट किया था। लास्ट ट्रेडेड प्राइस ये है जो कि दो परसेंट ऊपर है। तो अभी जैसे इसको अगर मुझे सेल करना है तो मैं इस पे यहाँ क्लिक करूंगा और एग्जिट करूंगा। अब देखिए ये CNC में बाय किया तो बाय डिफॉल्ट ये CNC में सेल होगा। अब इसे सेल करने के लिए सिंपली मैं यहाँ से यहाँ दबाऊंगा तो ये सेल हो जाएगा। अगर मैं मार्केट की बजाय अगर मैं बोलूँ कि नहीं इस प्राइस पे नहीं 190 पे जो है मुझे सेल करना है, तो मैं इस तरीके से उसे सेल ऑर्डर में प्लेस कर सकता हूँ। आप यहाँ ऑर्डर में देख सकते हैं कि पेंडिंग में अभी ये SBIN का CNC limit order लगा हुआ है। जब भी प्राइस 190 पे आएगा ये सेल हो जाएगा। आप किसी भी CNC order को जिस दिन बाय किया है उस दिन से MIS में कन्वर्ट कर सकते हैं, किसी भी MIS order को CNC में कन्वर्ट कर सकते हैं। जैसे ये ऑर्डर जो है ये मेरा आप देख रहे हैं, ये ऑर्डर जो है ये MIS order है। अगर इसे मैं CNC में कन्वर्ट करना चाहूँगा तो मैं इस पर क्लिक करूँगा तो ये विंडो खुलेगा, उसको मैं थोड़ा और ऊपर स्क्रॉल करूँगा तो यहाँ आता है कन्वर्ट पोजीशन। तो ये कन्वर्ट पोजीशन जो है वो MIS से CNC और CNC से MIS में आप कन्वर्ट करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये बोल रहा है देखिए MIS से CNC, तो मैंने इस पर क्लिक कर दिया। अब आपके लिए ये ऑर्डर जो है CNC बन गया है। आप देख सकते हैं कि आप इसे होल्ड कर रहे हैं, यानी आप इसे घर ले जा रहे हैं, आपको डे के एंड में इसे square-off करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन याद रखिए CNC में जब भी कन्वर्ट करेंगे MIS से तो आपके पास फुल मार्जिन होना चाहिए, यानी आपके अकाउंट में उतना कैश होना चाहिए। तो I hope दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा कि किस तरह से CNC और MIS में फ़र्क है। फिर से मैं एक बार मैं रिमाइंड कर दूं, CNC जो है वो investment के लिए यूज़ होता है। एक दिन से ज़्यादा आप स्टॉक को होल्ड करना चाहते हैं, अपने पास रखना चाहते हैं तो CNC यूज़ कीजिए। CNC यूज़ करने के लिए आपके पास पूरा अमाउंट आपके अकाउंट में होना चाहिए जितने का आप ट्रेड लेना चाहते हैं। MIS जो है वो intraday trading या डे trading जिसे बोलते हैं उसके लिए यूज़ होता है। आपको एक्स्ट्रा मार्जिन मिलता है उसमें कई गुना, हज़ार रुपये का है तो आप चौदह हज़ार तक आप उसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। लेकिन तीन बीस से पहले पहले आपको आपका ट्रेड क्लोज करना पड़ता है। बाय किया है तो सेल करना पड़ता है, सेल किया है तो बाय करना पड़ता है। हाँ, इसे ट्रेड को क्लोज करना बोलते हैं। अगर नहीं करेंगे तो तीन बीस पे अपने आप जो है वो ट्रेड क्लोज हो जाएगा और उसमें बीस रुपये से पचास रुपये तक जो है एक्स्ट्रा चार्जेस लगेंगे। तो I hope guys आपको समझ में आया होगा कि CNC और MIS order में क्या फ़र्क है। अगर सही में आपको समझ आया हो तो please go ahead and like this video. That's it. Take care guys, bye bye.